नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
हेमंत सरकार की maya saman yatra आज से kalpana Soren करेंगी नेतृत्व। 23 सितंबर से हेमंत सरकार maya saman yatra शुरू करेगी। गढ़वा जिले के बंसीधर नगर से समान यात्रा आरंभ होगी, जो पूरे राज्य में पच्चीस हजार आम सभाएं, पचहत्तर सौ सभाएं व पंद्रह सौ जगहों पर स्वागत समारोह होगा। बता दें, पहले चरण में मंत्री बेबी देवी व विधायक kalpana Soren के नेतृत्व में पलामू प्रमंडल के गढ़वा, मेदिनीनगर और लातेहार जिले से कार्यक्रम की शुरुआत होगी। इस अवसर पर स्थानीय मंत्री, विधायक व स्थानीय जनप्रतिनिधि भी शामिल होंगे। 23 सितंबर को दिन के ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट पर बंसीधर नगर में आम सभा व रमना और मेराल में सभा होगी। गढ़वा में शाम साढ़े सात बजे रात्रि चौपाल का भी आयोजन किया गया है। वहीं 24 सितंबर को गढ़वा, मझिआंव, हैदरनगर, हुसैनाबाद, छतरपुर, नवा बाजार व पाटन में सभा व स्वागत समारोह का आयोजन किया गया है। रात सात बजकर पैंतालीस मिनट पर दलित छात्रावास में रात्रि चौपाल का आयोजन किया गया है। वहीं 25 सितंबर को मेदिनीनगर में दिन में साढ़े दस बजे आम सभा व प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया है। फिर सतबरवा, बकोरिया, मनिका, लातेहार, चंदवा, बालूमाथ, हरिहरगंज व पांकी में आम सभा व सभा का आयोजन किया गया है। झारखंड में तत्काल बहाल हो इंटरनेट सेवा, हाई कोर्ट ने दिया आदेश। झारखंड में इंटरनेट सेवा बंद करने के मामले में रविवार को झारखंड हाईकोर्ट में सुनवाई हुई है। सुनवाई के दौरान जस्टिस आनंद सेन और जस्टिस अनुभव रावत चौधरी की अदालत में बीएसएनएल, एयरटेल, जियो सहित अन्य इंटरनेट प्रदान करने वाली कंपनियों को प्रतिवादी बनाया गया है। अदालत में कहा है कि मोबाइल इंटरनेट को छोड़कर सारी इंटरनेट की सुविधा शुरू की जाए। वहीं अदालत में इस मामले में गृह सचिव को भी तलब किया गया था और कोर्ट ने कहा है कि शनिवार को सरकार ने सिर्फ मोबाइल इंटरनेट बंद करने की बात कही थी, लेकिन अभी ब्रॉडबैंड सहित अन्य सुविधाओं को भी बंद कर दिया गया है। यह कोर्ट की अवमानना के समान है। अदालत में इस मामले में सभी को छह सप्ताह में जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया है। उत्पाद सिपाही भर्ती परीक्षा में एक और अभ्यर्थी की मौत। उत्पाद सिपाही भर्ती परीक्षा में शामिल एक और अभ्यर्थी रामगढ़ जिले के पतरातू थाना क्षेत्र के साकी गांव निवासी फुलेश्वर बेंदिया के बेटे अनु बेंदिया की मौत रविवार की सुबह मालदा के दिसहरी नर्सिंग होम में हो गई। वह तेरह सितंबर से वहां भर्ती था। बता दें, अनु बेंदिया 12 सितंबर को दौड़ने के दौरान बेहोश हो गया था। जैप नौ में मौजूद मेडिकल टीम ने उसे सदर अस्पताल पहुंचाया। वहां प्राथमिक उपचार के बाद चिकित्सक ने उसे रेफर कर दिया। चिकित्सक ने धनबाद ले जाने की सलाह दी थी, लेकिन साथ आए स्वजन उसे प्रेम ज्योति हॉस्पिटल बरहेट ले गए। वहां से भी चिकित्सक ने रेफर कर दिया। इसके बाद स्वजन मालदा ले गए और दिसहरी नर्सिंग होम में भर्ती कराया। वहां उसका इलाज चल रहा था। रविवार की सुबह उसकी मौत हो गई है। उसके चाचा निर्मल बेंदिया ने बताया है कि अनु तीन भाइयों में बीच में था।
Jharkhand सरकार ने इकसठ हजार ट्रेसलेस किसानों की जांच कराने का किया आग्रह। Jharkhand के करीब इकसठ हजार किसान क्रेडिट कार्ड धारक किसान का पता नहीं चल रहा है। इसका पता किसानों के ऋण माफी के लिए खोज के दौरान चला है। Jharkhand सरकार ने किसानों का पचास हजार रुपये ऋण माफ करने की घोषणा की थी। इसके बाद कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता विभाग ने स्टेट लेवल वर्कर्स कमेटी से ऋणी किसानों की सूची मांगी। 30 जून 2024 तक ऋणी किसानों में से इकसठ हजार का पूरा ब्यौरा बैंक ने नहीं दिया। अब बैंकों ने उसे ट्रेसलेस की सूची में डाल दिया है। उसको राज्य सरकार ने गंभीरता से लिया है। भारत सरकार के वित्त मंत्रालय को पत्र लिखकर इस मामले की उच्च स्तरीय जांच कराने का भी आग्रह किया गया है। Jharkhand सरकार ने 31 मार्च 2020 तक के ऋणी किसानों का ऋण माफ करने का निर्णय लिया था। उस वक्त बैंकों ने बताया कि पचास हजार तक ऋण वाले केसीसी धारक किसानों की संख्या करीब 9 लाख है। वहीं 14 दिसंबर 2022 को बैंकों ने बताया कि कुल आठ लाख तीन हजार छः सौ उनासी लाख किसान ही ऋणी हैं। जे टेट परीक्षा में अब सभी विषयों में अलग अलग नहीं करना होगा पास। Jharkhand शिक्षक पात्रता परीक्षा जे टेट नियमावली में संशोधन होगा। नियमावली में बदलाव को लेकर गठित कमेटी ने अपनी रिपोर्ट स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव को सौंप दी है। कमेटी ने मुख्य रूप से नियमावली में दो बिंदुओं पर बदलाव की अनुशंसा की है। कमेटी की अनुशंसा के अनुसार अब अभ्यर्थियों को परीक्षा पास करने के लिए सभी विषयों में अलग अलग पास करने की आवश्यकता नहीं होगी। अभ्यर्थी ओवरऑल कट के आधार पर परीक्षा पास कर सकेंगे। इसके अलावा परीक्षा के सिलेबस और प्रश्न की कठिनाइयाँ के स्तर के प्रावधान में भी बदलाव किया जाएगा। कमेटी के अनुशंसा के अनुरूप नियमावली में बदलाव का प्रस्ताव मंगलवार तक तैयार कर लिए जाएंगे। इस संबंध में सोमवार को बैठक होगी। नियमावली में संशोधन को लेकर आवश्यक प्रस्ताव पूरी होने के बाद इसे कैबिनेट की स्वीकृति के लिए भी भेजा जाएगा। दुमका में तीन युवतियों को हाईवा ने कुचला, दो की मौत। दुमका भागलपुर स्टेट हाईवे पर हंसडीहा थाना क्षेत्र के कुरमाहाट रेलवे हॉल्ट के समीप कुंजी गांव में रविवार की सुबह पाँच बजे हाईवा से कुचलकर दो युवतियों की घटनास्थल पर ही मौत हो गई, जबकि एक अन्य युवती गंभीर रूप से घायल है, उसका इलाज चल रहा है। हादसे में मौत से आक्रोशित लोगों ने नौ घंटे तक सड़क जाम कर रखी। इससे चार किलोमीटर तक वाहनों की लंबी कतार लग गई। अधिकारियों के आश्वासन के बाद जाम हटाया गया। बता दें, तीनों युवतियां Jharkhand पुलिस में बहाली को लेकर सड़क किनारे दौड़ रही थी। मृतका प्रियंका देवी और सोनी देवी दोनों आपस में चचेरी गोतनी थी। वहीं घायल युवती पूजा कुमारी गांव की ही थी। तीनों सुबह सुबह Jharkhand पुलिस में बहाली की तैयारी को लेकर सड़क किनारे दौड़ रही थी। रांची में जेएसएससी सीजीएल परीक्षा शांतिपूर्ण संपन्न। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग द्वारा आयोजित जेएसएससी सीजीएल परीक्षा 2023 रांची में शांतिपूर्ण संपन्न हुआ है। रविवार को रांची के 136 केंद्रों पर परीक्षा आयोजित हुई, जिसमें इकसठ हज़ार दो सौ छत्तीस परीक्षार्थियों में से इकतालीस हज़ार एक सौ छियासी परीक्षार्थी शामिल हुए। वहीं बीस हज़ार पचास परीक्षार्थी अनुपस्थित रहे। बता दें कि पहले दिन रांची में साठ हज़ार नौ सौ बीस परीक्षार्थियों में से उन्नीस हज़ार चार सौ सत्ताईस परीक्षार्थी ही शामिल हुए थे।
परीक्षा का आयोजन तीन पालियों में सुबह साढ़े आठ बजे से लेकर शाम पाँच बजे तक हुआ है। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग द्वारा आयोजित Jharkhand सामान्य स्नातक स्तर योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा इक्कीस और 22 सितंबर को राज्य के कुल 823 केंद्रों पर आयोजित की गई। गौरतलब है कि cm Hemant Soren के द्वारा निष्पक्ष, कदाचार मुक्त और शांतिपूर्ण परीक्षा कराने के लिए समीक्षा बैठक कर सभी जिलों को आवश्यक दिशा निर्देश भी दिए गए थे। रसोईया संघ ने शिक्षा मंत्री को सौंपा मांग पत्र। Jharkhand प्रदेश विद्यालय रसोईया संयोजिका संघ के प्रतिनिधि रविवार को शिक्षा मंत्री बैद्यनाथ राम से उनके आवास पर मिले। वहां उन्होंने विधायक प्रतिनिधि प्रभात कुमार को आठ सूत्री मांग पत्र सौंपा है। मौके पर संघ के प्रदेश अध्यक्ष अजीत प्रजापति, प्रदेश कोषाध्यक्ष अनिल देवी केसरी मुख्य रूप से मौजूद थे। प्रदेश अध्यक्ष अजीत प्रजापति ने कहा है कि गांव की गरीब आदिवासी दलित पिछड़ी जाति की महिला सरकार एवं अनुदान प्राप्त विद्यालय में 2014 से कार्य कर रही है, लेकिन रसोइयों को एक दिन में मात्र छियासठ रुपये छियासठ पैसे ही प्रतिदिन के हिसाब से मंजूरी दिया जा रहा है, जबकि संयोजिका को सरकार फ्री में काम करा रही है। उन्होंने कहा है कि इस संबंध में सरकार के साथ कई बार वार्ता हुई, लेकिन मांग पूरी नहीं हुई है। कहा है कि सरकार से संघ के आठ सूत्री मांग पर विचार करने की बात कही है। प्रदेश कोषाध्यक्ष अनीता देवी केसरी ने कहा है कि संयोजिका व रसोइये की मांग पर सरकार को विचार करना चाहिए। चांडिल डैम का जलस्तर बढ़ने के मामले की जांच कराए। केंद्रीय रक्षा राज्य मंत्री सह रांची के सांसद संजय सेठ ने चांडिल डैम के विस्थापितों के मुद्दे को लेकर Jharkhand सरकार के मुख्य सचिव को पत्र लिखा है। मंत्री संजय सेठ ने बीते दिनों चांडिल डैम का जलस्तर बढ़ाने और विस्थापित गांवों को जलमग्न करने को लेकर कड़ी आपत्ति जताई है। उन्होंने पूरे प्रकरण की जांच करने व दोषियों पर कार्रवाई करने के लिए विस्थापितों, जनप्रतिनिधियों एवं अधिकारियों की एक स्वतंत्र कमेटी बनाने को कहा। उन्होंने पत्र में कहा है कि चांडिल डैम अभिशाप बन चुका है। जिस सोच के साथ इस डैम का निर्माण 40 वर्ष पूर्व आरंभ किया गया था, वह सोच तो समाप्त हुई ही, अब यह डैम इस क्षेत्र के लोगों के लिए काल बनता जा रहा है। आंगनवाड़ी सेविका सहायिकाओं ने की बैठक। मानदेय बढ़ाने समेत अन्य मांगों को लेकर सोमवार को आंगनवाड़ी सेविका सहायिकाएं धरना प्रदर्शन करेंगी। इसे लेकर रविवार को गोइलकेरा हॉट बाजार परिसर में आंगनवाड़ी सेविका सहायिकाओं की बैठक हुई है। इसमें सोमवार को रांची में होने वाले धरना प्रदर्शन कार्यक्रम को सफल बनाने पर चर्चा की गई। इस दौरान आंगनवाड़ी सेविका सहायिका संघ की प्रखंड अध्यक्ष पुष्पा देवी ने कहा है कि रांची में होने वाले धरना प्रदर्शन में गोइलकेरा से आंगनवाड़ी सेविका सहायिकाएं जाएंगी। हमारी मांग वर्षों पुरानी है, लेकिन सरकार द्वारा इस पर ध्यान नहीं दिया जा रहा। बताया कि मांगों में सेविका सहायिका का मानदेय बढ़ोतरी करने, पेंशन नियमावली में सुधार करने, सेवानिवृत्ति की उम्र सीमा पैंसठ वर्ष करने, ईपीएफ योजना में शामिल करने आदि मांगे शामिल हैं।
डाल्टनगंज में पहले दिन 11 मिनट लेट आई वंदे भारत ट्रेन। पलामू के डाल्टनगंज रेलवे स्टेशन से होकर ट्रेन संख्या इक्कीस आठ तिरानवे वंदे भारत एक्सप्रेस गुजरी है। डाल्टनगंज और गढ़वा रोड रेलवे स्टेशन पर वंदे भारत एक्सप्रेस का जोरदार स्वागत किया गया। बता दें, पलामू सांसद बीडी राम ने हरी झंडी दिखाकर ट्रेन को रवाना किया है। दरअसल दस बजकर बयालीस मिनट पर डाल्टनगंज स्टेशन पर वंदे भारत के आगमन का समय है, लेकिन पहले ही दिन वंदे भारत ट्रेन का ग्यारह मिनट लेट आगमन हुआ। वंदे भारत एक्सप्रेस के परिचालन से रेल यात्रियों में काफ़ी खुशी दिखी है। चुनाव आयुक्त की आज मुख्य सचिव और डीजीपी संग बैठक। Jharkhand में जल्द ही आगामी विधानसभा चुनाव की तारीख की घोषणा होने के साथ साथ आचार संहिता लागू होने वाला है, इसे लेकर तैयारी शुरू हो गई है। विधानसभा चुनाव की तैयारियों का जायजा लेने 23 सितंबर को दो दिनों के लिए भारत निर्वाचन आयोग की टीम रांची आएगी। दो दिनों तक चलने वाले इस दौरे में मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार समेत तीनों चुनाव आयुक्त शामिल होंगे। आयोग टीम सोमवार को राज्य के मुख्य सचिव और डीजीपी के साथ शाम पाँच बजे से बैठक करेगी। इससे पहले आयोग की टीम सोमवार की सुबह ग्यारह बजे से राजनीतिक दलों के साथ भी बैठक करेगी। रांची में 217 होमगार्ड जवान की पासिंग आउट परेड संपन्न। रांची धुरवा स्थित केंद्रीय प्रशिक्षण संस्थान में रविवार को 217 होमगार्ड की पासिंग आउट परेड आयोजित की गई। कार्यक्रम का नेतृत्व कमांडेंट सीटीआई कौशिक कुमार ने किया है। तिरसठ दिवसीय इस प्रशिक्षण में शारीरिक और शस्त्र प्रशिक्षण शामिल था। मुख्य अतिथि के रूप में डीआईजी होमगार्ड अजय लिंडा शामिल हुए। प्रशिक्षण की एक महत्वपूर्ण विशेषता यह रही है कि पहली बार महिला होमगार्ड को इंसास राइफल का प्रशिक्षण और फायरिंग कराई गई। कई प्रशिक्षुओं ने उत्कृष्ट प्रदर्शन किया है। कुछ ने इंसास और 303 राइफल में 10 बाई 10 का सटीक निशाना लगाया। वहीं पासिंग आउट परेड का नेतृत्व परेड कमांडर अपर्णा कुमारी ने किया है। यह पासिंग आउट परेड राज्य के लिए गर्व का क्षण है, जो इन होमगार्ड की सेवा और सुरक्षा के प्रति तत्परता को दर्शाती है। Jharkhand राज्य पुलिस खेलकूद प्रतियोगिता का आगाज आज से। डोरांडा स्थित जैप वन में सोमवार को सोलहवीं Jharkhand राज्य पुलिस खेलकूद प्रतियोगिता का आगाज होगा। इसे लेकर सारी तैयारियां पूरी कर ली गई है। दो दिन चलने वाले इस खेलकूद प्रतियोगिता में करीब 1500 पुलिस खिलाड़ी भाग लेंगे। बता दें, इस प्रतियोगिता का उद्घाटन सोमवार को मंत्री मिथिलेश ठाकुर और डीजीपी अनुराग गुप्ता करेंगे। बेहतर खेलने वाले खिलाड़ियों का चयन राष्ट्रीय स्तर पर आयोजित होने वाली टीम के लिए किया जाएगा। Jharkhand में आज से 26 सितंबर तक बारिश के आसार। पश्चिम मध्य बंगाल की खाड़ी और आसपास के क्षेत्रों पर एक निम्न दबाव का क्षेत्र बनने की संभावना है। मौसम विभाग की माने तो Jharkhand में एक बार फिर मौसम बिगड़ने के आसार हैं। मौसम विभाग ने 23 सितंबर को Jharkhand के विभिन्न हिस्सों में गरज चमक के साथ झमाझम बारिश का येलो अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग की ओर से जारी वेदर बुलेटिन के मुताबिक Jharkhand में 26 सितंबर तक मौसम खराब रह सकता है।
मौसम विभाग की माने तो अगले दो से तीन दिनों के दौरान पश्चिमी राजस्थान और गुजरात के कच्छ क्षेत्र के कुछ हिस्सों से दक्षिण पश्चिम मानसून की वापसी की परिस्थितियाँ अनुकूल बन रही है। हालाँकि एक मानसून ट्रफ राजस्थान, एमपी, झारखंड से होकर बंगाल की खाड़ी तक पहुँच रही है। हालाँकि उत्तरी अंडमान सागर पर एक साइक्लोन सर्कुलेशन बनने की उम्मीद है। इसके प्रभाव से पश्चिम मध्य बंगाल की खाड़ी पर भी एक कम दबाव का क्षेत्र बन सकता है। बता दें, विभाग ने 23 सितंबर से झारखंड में खराब मौसम रहने का पूर्वानुमान जारी किया है। तेईस सितंबर को झारखंड के रांची, लोहरदगा, गुमला, खूंटी, लातेहार, गढ़वा, पलामू, पश्चिमी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां, सिमडेगा, दुमका, जामताड़ा, साहेबगंज, पाकुड़, गोड्डा, हजारीबाग, चतरा, कोडरमा, गिरिडीह, धनबाद में बारिश होने की संभावना जताई है। साहेबगंज में उफान पर गंगा नदी, शहरी इलाकों में घुसा पानी। साहेबगंज में गंगा का जलस्तर बढ़ने से कई ट्रेनों का परिचालन बाधित हो गया है। कुछ ट्रेन को रद्द कर दी गई है तो कुछ ट्रेनों को डाइवर्ट कर दिया गया है। मिली जानकारी के मुताबिक सुल्तानगंज से आगे स्टेशनों पर बाढ़ का पानी रेलवे ट्रैक में आ गया है। किसी प्रकार की कोई घटना दुर्घटना न हो, इसके कारण ट्रेन को आवागमन को बंद कर दिया गया है। बता दें, रविवार को भारतीय कॉलोनी में बाढ़ का पानी पूरी तरह से प्रवेश कर चुका है। सभी के क्वार्टरों में बाढ़ का पानी लगभग दो से तीन फुट घुस चुका है। परीक्षा में इंटरनेट बंद पर बाबूलाल ने लगा दी क्लास। झारखंड प्रदेश भाजपा अध्यक्ष एवं पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि अपनी कमियों को छुपाने के लिए हेमंत सरकार ने इंटरनेट बंद कर दिया। रविवार को प्रदेश भाजपा कार्यालय में एक प्रेस वार्ता कर उन्होंने कहा है कि इंटरनेट बंद होने से आम लोगों को परेशानी हुई है, व्यापार बुरी तरह प्रभावित रहा। उन्होंने आरोप लगाया है कि भाजपा में चल रही परिवर्तन यात्रा को डिस्टर्ब करने के लिए नेट बंद कर दिया गया था ताकि डिजिटल माध्यम से यात्रा का प्रचार प्रसार न हो। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन अगर कह देते कि डिजिटल माध्यम से प्रचार प्रसार नहीं करना है तो भाजपा नहीं करती। बाबूलाल ने कहा है कि परीक्षा देने आए बच्चों के साथ इस तरह का खिलवाड़ नहीं करना चाहिए। कई बच्चे दूर दराज से आते हैं, आने जाने के लिए ऑनलाइन टैक्सी बुक करते हैं। नेट बंद होने से अभी प्रभावित हुआ है। सोलर हाई मास्ट लाइट से जगमगाएँगे रांची के गाँव। रक्षा राज्य मंत्री सह रांची के सांसद संजय सेठ का एक और प्रयास सफल हुआ है और इसके सकारात्मक परिणाम भी सामने आए हैं। बता दें, रांची लोकसभा क्षेत्र के ग्रामीण क्षेत्रों में 2000 सोलर हाई मास्ट लाइट लगाए जाने की स्वीकृति मिली है। बहुत जल्द सभी लाइट ग्रामीण क्षेत्रों में लगाई जाएगी। इस आशय की जानकारी देते हुए केंद्रीय रक्षा राज्य मंत्री ने रविवार को अपने केंद्रीय कार्यालय में संवाददाता सम्मेलन में बताया है कि रांची लोकसभा क्षेत्र से जुड़े ग्रामीण क्षेत्र में प्रकाश की समुचित व्यवस्था हो, इसी उद्देश्य के साथ मेरा एक प्रयास था कि हर गाँव तक सोलर लाइट लगे। मेरे इस प्रयास को सफलता मिली है। छः करोड़ की लागत से 2000 हाई मास्ट लाइट की स्वीकृति प्रदान की गई है।
आरटीई पर सरकार जल्द सकारात्मक कदम उठाएगी मंत्री। Public school and children welfare association की ओर से शिक्षक सम्मान समारोह का आयोजन रविवार को दीक्षांत मंडप मोराबादी में किया गया। इसमें प्रदेश भर से हजारों शिक्षकों को सम्मिलित किया गया। निजी सरकारी स्कूल के साथ कॉलेज व विश्वविद्यालय के शिक्षक शामिल हुए। मुख्य अतिथि शिक्षा मंत्री बैजनाथ राम, वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव और पासवा अध्यक्ष आलोक दुबे ने शिक्षकों को सम्मानित किया है। शिक्षा मंत्री ने कहा कि निजी विद्यालयों पर आँच नहीं आने दी जाएगी। जमीन की बाध्यता के कारण किसी भी विद्यालय को बंद नहीं होने दिया जाएगा। आरटीई के मुद्दे पर सरकार जल्द सकारात्मक कदम उठाएगी। उन्होंने कहा है कि निजी विद्यालयों के संचालन से संबंधित समस्याओं की जानकारी है, इस पर जल्द फैसला लिया जाएगा। स्वागत भाषण में आलोक कुमार दुबे ने शिक्षा मंत्री का ध्यान आकर्षित कराते हुए कहा है कि आरटीई के मामले पर सरकार संज्ञान ले, नहीं तो ये बंद हो जाएँगे। बीजेपी में टिकट के लिए मारामारी। Jharkhand विधानसभा चुनाव में प्रत्याशियों के चयन के लिए भाजपा की Jharkhand में राय शुमारी के बाद टिकट के दावेदारों की संख्या में भारी बढ़ोतरी देखी जा रही है। हर विधानसभा क्षेत्र से आधे दर्जन से अधिक नेता टिकट के लिए अपनी मजबूती दावेदारी पेश कर रहे हैं। राय शुमारी के दौरान कार्यकर्ताओं से संभावित उम्मीदवारों के नाम लेकर उन्हें बंद डिब्बों में डालकर भाजपा की टीम तो आगे बढ़ गई, लेकिन टिकट के दावेदार अब भी पार्टी के बड़े नेताओं के सामने अपनी उपस्थिति दर्ज कराने और शक्ति प्रदर्शन करने में जुटे हैं। बता दें, Jharkhand विधानसभा चुनाव की दस्तक के साथ ही संताल परगना में भाजपा के शीर्ष नेताओं की गतिविधियां बढ़ गई है। डीवीसी से नाराज ममता बनर्जी की सरकार के दो अधिकारियों ने दिया इस्तीफा। पश्चिम बंगाल में बाढ़ के बाद Jharkhand और पश्चिम बंगाल की सीमा को 24 घंटा से अधिक समय तक सील किए जाने के मामले में ममता बनर्जी सरकार के दो बड़े अधिकारियों ने इस्तीफा दे दिया है। पश्चिम बंगाल के बिजली विभाग के सचिव शांतनु वसु ने डीवीसी के निदेशक मंडल से और राज्य के सिंचाई और जलमार्ग के मुख्य अभियंता ने दामोदर घाटी जलाशय विनियम समिति से इस्तीफा दे दिया है। अधिकारियों ने रविवार को यह जानकारी दी है। दामोदर घाटी निगम के जलाशयों से पानी छोड़े जाने को लेकर राज्य सरकार और केंद्र के बीच चल रही खींचातान के बीच यह इस्तीफा हुआ है। बता दें, शांतनु बसु ने इक्कीस सितंबर को डीवीसी के चेयरमैन को भेजे गए ईमेल में कहा, डीवीसी के अपने बांध प्रणालियों से अभूतपूर्ण और अनियंत्रित ढंग से पानी छोड़ने से विभिन्न इलाकों में बाढ़ जैसी स्थिति उत्पन्न हुई और पश्चिम बंगाल के बड़े क्षेत्रों में लोगों को भारी परेशानी हुई है। अटल क्लिनिक का उद्घाटन कर भावुक हुए acting chief. Jharkhand high court के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद ने रविवार को अटल क्लिनिक का उद्घाटन किया। उन्होंने कहा है कि सभी वृद्ध माता पिता उनके अभिभावक हैं, आप लोगों का हक है सरकारी योजनाओं का लाभ पाना।
उस लाभ को पहुंचाने के लिए हम सभी बच्चे आपके पास आए हैं। कोई भी मां अपने बच्चों को कोख में नौ माह पालती है और बाद में वही बच्चा बड़ा होकर अपने माता पिता को वृद्धाश्रम में छोड़ देता है, यह गलत है। भावुक होकर उन्होंने कहा है कि जो बच्चे अपने माता पिता को वृद्धाश्रम में छोड़ते हैं उन्हें ईश्वर कभी माफ नहीं करते। बता दें, रविवार को अपना घर में वृद्धजनों के लिए आयोजित जागरूकता कार्यक्रम में वे बोल रहे थे। नीट पेपर लीक में सीबीआई का खुलासा। चर्चित नीट पेपर लीक मामले की जांच सीबीआई कर रही है। सीबीआई की जांच में खुलासा हुआ है कि हजारीबाग स्थित ओएसिस स्कूल के प्रिंसिपल डॉक्टर अहसानुल हक को नीट यूजी 2024 परीक्षा के लिए हजारीबाग के सिटी कोऑर्डिनेटर के तौर पर प्रतिनियुक्त किया गया था। अहसानुल हक ने उसी स्कूल के वाइस प्रिंसिपल और नीट यूजी परीक्षा के लिए सेंटर सुपरिटेंडेंट मोहम्मद इम्तियाज आलम और अन्य आरोपियों के साथ मिलकर नीट प्रश्न पत्र चोरी करने की साजिश रची थी। सीबीआई ने बताया है कि अब तक इस नीट पेपर लीक मामले में कुल 48 लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है। सीबीआई ने इस पेपर लीक के लाभार्थी उम्मीदवारों की भी पहचान कर ली है और आवश्यक कार्रवाई के लिए नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के साथ उनका विवरण साझा किया है। शेष गिरफ्तार आरोपियों के संबंध में जांच और अन्य पहलुओं के संबंध में आगे की जांच जारी है। पासवा ने किया राज्य स्तरीय शिक्षक सम्मान समारोह। रविवार को पासवा ने Jharkhand के सबसे बड़े राज्य स्तरीय शिक्षक सम्मान समारोह रांची विश्वविद्यालय के दीक्षांत मंडप में आयोजित किया है। मुख्य अतिथि के तौर पर Jharkhand के शिक्षा मंत्री बैद्यनाथ राम, डॉक्टर रामेश्वर उरांव, राष्ट्रीय सलाहकार शैली विष्ट, पासवा के राष्ट्रीय अध्यक्ष आलोक दुबे दीप प्रज्वलित कर राज्य स्तरीय शिक्षक सम्मान समारोह का उद्घाटन किया है। बता दें, मौके पर बोकारो थर्मल कार्मेल स्कूल की प्राचार्या sister M Malhar, Holy Cross school की प्राचार्या सिस्टर जेनी भी शामिल हुए। इस ऐतिहासिक शिक्षक सम्मान समारोह में राष्ट्रपति अवार्डी व पासवा प्रदेश महासचिव फलक फातिमा के नेतृत्व में पासवा वॉलेंटियर्स ने सभी व्यवस्थाओं का संचालन किया है। सुबह से ही सम्मानित होने वाले शिक्षकों की भीड़ लगने लगी थी। पाँच अक्टूबर को जेसीआई रांची का जालसा डांडिया नाइट। जेसीआई रांची के जालसा डांडिया नाइट कार्यक्रम को लेकर रविवार को जेसीआई कार्यालय में प्रेस वार्ता हुई है। संस्था के अध्यक्ष विक्रम चौधरी ने बताया है कि यह जालसा का पांचवा संस्करण होगा। जालसा का आयोजन पाँच अक्टूबर को रांची क्लब में आयोजित किया जाएगा। इस मौके पर जेसीई के सदस्यों ने जालसा डांडिया नाइट का पोस्टर विमोचन किया है। मौके पर उन्होंने बताया है कि एंट्री के लिए इस बार टिकट स्टैग के लिए बारह सौ और कपल के लिए अठारह सौ रुपये हैं। विक्रम चौधरी ने बताया है कि इस साल डांडिया नाइट में टिकट धारकों को बम्पर तंबोला का टिकट मुफ्त में मिलेगा और तंबोला में कई इनाम दिया जाएगा। उन्होंने कहा है कि जेसीआई हमेशा रांची में कुछ अलग करने का प्रयास करता है और इस बार भी उनका यह कार्यक्रम बाकी सभी से हटकर होगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.